आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ Redmi note 12 5G और आपको पता होगा ये जो मोबाइल फ़ोन है Redmi का अभी लेटेस्ट मोबाइल फ़ोन है और काफ़ी अच्छा भी बताया जा रहा है कि भाई बहुत ही तगड़ा मोबाइल फ़ोन होने वाला है। तो फटाफट से इसके unboxing करते हैं और आपको दिखाते हैं कि इसके अंदर आपको क्या क्या सामान मिलता है और इसका कैमरा वगैरह कैसा है वो आगे टेस्ट करने वाले हैं। तो फटाफट से इसके unboxing करते हैं। तो यहाँ पर इसके करते हैं सील ब्रेक, तो यहाँ पर ये काट देते हैं, इसको भी कट कर देते हैं। अब इसको निकालते हैं बाहर। तो यहाँ पे मैं दिखाता हूँ आपको, ये मैंने बॉक्स को साइड में रखा और इसके अंदर देखते हैं क्या है। तो यहाँ पर इतने मतलब जो बॉक्स वगैरह बनाए इतने अच्छे नहीं बनाए, सिम इजेक्टर टूल मिल जाता है और ये डॉक्यूमेंटेशन मिल जाती है। डॉक्यूमेंटेशन बहुत कम मिलते हैं इसके अंदर। और यहाँ पर मतलब एकदम अजीब सा यहाँ पे एकदम पॉलीथीन के अंदर यहाँ पे कवर को डाला गया है। पैकिंग के मामले में ज़्यादा अच्छा नहीं देखने को मिल रहा है, पर कवर की जो क्वालिटी है वो ठीक ठाक हम कह सकते हैं, ज़्यादा मजबूत तो नहीं है पर ठीक ठाक है। तो कवर को भी रखते हैं साइड में और निकालते हैं मोबाइल को। तो वो भाई साहब, ओ भाई साहब, मोबाइल बहुत ही अच्छा होने वाला है। तो इसको भी एक बार साइड में रख देते हैं और देखते हैं कि क्या क्या सामान मिलता है। तो यहाँ पे चार्जर देखते हैं, तो चार्जर आपको मिल जाता है 33 वोल्ट का। तो यहाँ पे काफ़ी तेज़ी से आपके मोबाइल को चार्ज कर देगा। तो इसको भी रखते हैं एक बार साइड में और केबल देखते हैं कौन सी है। तो यहाँ पे केबल देख सकते हो, टाइप सी यहाँ पे चार्जिंग केबल मिल जाती है। तो अब निकालते हैं मोबाइल को बाहर और दिखाते हैं कि यार मोबाइल कैसा है। ओ my God, आप मोबाइल को देख सकते हो, ये जो ग्रीन कलर है भाई साहब, काफ़ी अच्छा मोबाइल देखने को मिल जाता है। तो सच में यार इसकी डिजाइनिंग देखूं ना तो यार मुझे ग्रीन कलर के अंदर काफी ज्यादा अच्छा लग रहा है। और Redmi ने इस जो कलर को नाम दिया है Frosted Green के अंदर, तो यहाँ पे ग्रीन काफी अच्छा है लग रहा है। तो एक बार मैं आपको कवर लगा के दिखाता हूँ कि कवर के अंदर आपका मोबाइल कैसे सेट होता है और कैसा लगता है अगर आप कवर के अंदर रखना चाहते हो। तो भाई साहब काफ़ी अच्छा यहाँ पे कवर के अंदर लगता है। यहाँ पे सेफ्टी भी काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है कवर के अंदर आप देखोगे तो यहाँ पे काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पे मैं दिखाता हूँ आपको, जैसे कि पोर्ट्स एंड बटन्स की बात करूँ मैं इसकी, तो आपको राइट साइड के अंदर पावर बटन मिल जाता है और पावर बटन के ऊपर ही आपको फिंगरप्रिंट मिलता है, यानी कि डिस्प्ले के अंदर आपको फिंगरप्रिंट नहीं देखने को मिलने वाला है। और राइट साइड के अंदर ही आपको वॉल्यूम बटन मिल जाते हैं, जिससे आप एक हाथ से मोबाइल को आसानी से चला पाओगे। और नीचे की साइड में आपको स्पीकर्स मिल जाते हैं और नीचे ही आपको टाइप सी चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है और नीचे आपको Mic मिल जाता है और लेफ्ट साइड के अंदर आपको सिम स्लॉट मिल जाता है। तो यहाँ पे इसको निकाल कर देखते हैं कि इसके अंदर आप दो सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड साथ में डाल सकते हो या फिर नहीं डाल सकते। तो ये देख सकते हो दोस्तों, आप या तो दो सिम कार्ड एक साथ में डाल सकते हो या फिर एक सिम कार्ड या फिर एक मेमोरी कार्ड डाल सकते हो, दो ए, तीनों एक साथ में नहीं डाल सकते।
और ऊपर की साइड में देखोगे तो 3.5 mm का जैक मिल जाता है और ऊपर की साइड में आपको वॉइस कैंसिलेशन का Mic भी मिल जाता है और ऊपर की साइड में एक सेंसर और मिलता है जिससे अगर आप एसी वगैरह को कंट्रोल करना चाहो तो वो रिमोट कंट्रोल आप इससे कर सकते हो। तो ये भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। तो ओवरऑल अगर डिजाइनिंग में देखोगे इसको तो मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। और यहाँ पे इसकी जो डिजाइनिंग है ना, फ्लैट टाइप डिजाइनिंग नहीं है। जो Note 12 Pro है उसकी डिजाइनिंग फ्लैट है, पर इसकी डिजाइनिंग फ्लैट नहीं है, एकदम यहाँ पे राउंडेड शेप के अंदर है थोड़ी बहुत। और जो कैमरा मॉड्यूल है वो थोड़ा सा ऊपर निकला हुआ है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो काफी अच्छा यहाँ पे पीछे का जो बैक पैनल है, जो यहाँ पे कैमरा मॉड्यूल वगैरह बनाया गया है, काफी अच्छा देखने को मिल जाता है। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि मेरे पास जो ये वर्जन है छह जीबी रैम और एक सौ अट्ठाईस जीबी के अंदर है, जिसकी प्राइस है उन्नीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये। और एक चार जीबी रैम और एक सौ अट्ठाईस के अंदर और देखने को मिल जाएगा, उसकी प्राइस आपको मिलेगी सत्रह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये, यानी कि अट्ठारह हजार मान लीजिए और इसकी बीस हजार मान लीजिए। तो अगर आप ऑफलाइन वगैरह से खरीदते हो तो आपको यही रेट मिलने वाली है, पर अगर आप ऑनलाइन खरीदते हो तो आपको थोड़ा बहुत डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा, यानी कि हज़ार रुपये तक का आपको आराम से डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। तो आपको उन्नीस हज़ार रुपये का अगर ये मोबाइल मिलता है तो मेरे हिसाब से ठीक है। तो चलिए दोस्तों अब बात करते हैं इसकी डिस्प्ले के बारे में। तो इसके अंदर आपको एक बड़ी सी 6.67 इंचेस की full H D plus super AMOLED display मिलती है दोस्तों। फिर भी इसके अंदर फिंगरप्रिंट जो है वो साइड में पता नहीं क्यों दिया गया है, मेरे हिसाब से डिस्प्ले के अंदर होना चाहिए था। और इसके अंदर आपको 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट मिलता है, तो भाई साहब डिस्प्ले के मामले में आपको कोई भी शिकायत देखने को नहीं मिलेगी। और इसके अंदर आपको 1200 निट्स की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है, तो आप धूप वगैरह के अंदर चलाओगे तो भाई साहब आपको मजा आ जाएगा। और अब की बार Redmi ने आपके जो डिस्प्ले का ऑप्शन है सेटिंग के अंदर, वहां पे एक ऑप्शन दिया है सनलाइट का। दोस्तों जैसे कि आप धूप वगैरह में जाते हो तो सनलाइट को जरूर ऑन कर लेना, उससे क्या होगा कि आपकी जो डिस्प्ले है काफी ज्यादा ब्राइट निकल कर आएगी अगर आप धूप वगैरह में रहोगे। और अब की बार इसके अंदर जो प्रोसेसर है ना वो भी काफी अलग है, क्वालकॉम स्नैपड्रैगन फोर्थ जेन का वन यहाँ पे इसके अंदर प्रोसेसर है। तो इस प्रोसेसर को हम ठीक ठाक कह सकते हैं क्योंकि अभी ये नया नया प्रोसेसर है तो अभी ठीक ठाक कह सकते हैं, इतना कोई हाई लेवल का प्रोसेसर भी नहीं है इस प्राइस के अंदर और ज़्यादा डाउनग्रेड प्रोसेसर भी नहीं है, हम इसको ठीक ठाक प्रोसेसर कह सकते हैं। अगर आपको नॉर्मल गेमिंग वगैरह करनी है तो आपके लिए ठीक है, और अगर आपको हाई लेवल की गेमिंग करनी है तो आपको पता होगा यार और भी काफ़ी सारे मोबाइल्स आपको मिल जाएंगे जो कि सिर्फ और सिर्फ गेमिंग को टारगेट करते हैं। पर ये जो मोबाइल है ओवरऑल इसके अंदर सब कुछ अच्छा मिलता है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ गेमिंग को टारगेट करता है फिर कैमरे को टारगेट करता है, इसके अंदर सब कुछ अच्छा मिलने वाला है। तो कैमरे की बात थोड़ा सा आगे करेंगे। और इसके अंदर आपको दो साल के एंड्रॉइड अपडेट देखने को मिल जाएंगे और चार साल के आपको सिक्योरिटी अपडेट देखने को मिल जाएंगे। आपको बताऊंगा इसके अंदर आपको 5000 mAh की बैटरी मिलती है, जबकि इसका जो वेट है ना काफी कम है, 188 ग्राम है।
फिर भी आपको पाँच हज़ार एमएच की इसके अंदर बैटरी देखने को मिल जाती है। और जो चार्जर है वो मिल जाता है आपको 33 वोल्ट का, जो कि काफ़ी तेज़ी से आपके मोबाइल को चार्ज कर देगा। पर इसकी जो प्राइस है बीस हज़ार है, तो मेरे हिसाब से यहाँ पे चार्जर को थोड़ा सा बढ़ाया जा सकता था, यानी कि कम से कम 44 वोल्ट तो किया ही जा सकता था। तो यहाँ पे सिर्फ 33 वोल्ट का सुपर वूक चार्जर देखने को मिल जाता है। और एक और ज़रूरी चीज़, जैसे कि इसके अंदर आपको सात फाइव जी के बैंड्स मिल जाते हैं। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इसके कैमरा की, कि कैमरा को लेकर मैं भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग हूँ और आप भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे वेट कर रहे होंगे। तो इसके अंदर जो पीछे तीन कैमराज मिलते हैं, जो मेन कैमरा है वो है 48 मेगापिक्सल का, और एक अल्ट्रा वाइड का मिलता है वो है 8 मेगापिक्सल का, और 2 मेगापिक्सल का एक कैमरा और मिलता है। तो मैंने काफ़ी सारी फोटोज क्लिक की है जो कि मैं आपको दिखा देता हूं ताकि आपको अच्छे से पता चल सके कि इसका कैमरा कैसा है। तो आप ये फोटोज देख सकते हो। तो दोस्तों आपने फोटोज देखी होंगी यार, फोटोज के अंदर तो कोई भी शिकायत देखने को नहीं मिलने वाली है आपको, मतलब काफी अच्छी फोटोज निकाल कर दे देता है। यहाँ पे अगर पोर्ट्रेट के अंदर देखो या फिर सेल्फी कैमरा के अंदर आपने देखी होगी, यहाँ पे डिटेल वगैरह काफी अच्छी देखने को मिल जाती है। पर यहाँ पे मुझे थोड़ी सी जो प्रॉब्लम मिली ना वो है इसके वीडियो से, क्योंकि अगर आप इसको वीडियोस के लिए खरीदना चाहते हो ना तो यार इसके अंदर आप 4K के अंदर रिकॉर्ड नहीं कर सकते वीडियो, पहली बात तो ये। और दूसरी बात ये कि एक हज़ार अस्सी के अंदर भी आप 60 एफ पी एस पे वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर पाओगे, सिर्फ 30 एफ पी एस पर वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। तो यार ये मुझे थोड़ी सी कहीं ना कहीं कमी लगी वीडियो के अंदर। तो अगर आपको एक वीडियो के लिए फ़ोन चाहिए, यानी कि आप यूट्यूब पर वीडियोस वगैरह बनाना चाहते हो, तो मैं आपको बता देता हूं कि इसके अंदर आप एक हाई लेवल की वीडियो नहीं बना सकते। और अगर नॉर्मल सी वीडियो वगैरह बनानी है या फिर नॉर्मल फोटोज वगैरह क्लिक करने हैं तो काफी अच्छा ये मोबाइल निकल कर आ जाता है। तो अगर ओवरऑल अगर आप इसको देखोगे तो आपको हाई लेवल के लिए यूज करना है, यानी कि आपको गेमिंग करनी है या फिर आपको एक वीडियोस बनानी है अच्छी अच्छी, तो फिर ये मोबाइल आपके लिए सजेस्ट नहीं कर रहा। पर अगर आपको एक अच्छी खासी डिजाइन चाहिए, एक यूनिक यानी कि ग्रीन कलर के अंदर चाहिए, और यहाँ पर डिस्प्ले वगैरह काफी ज्यादा अच्छी देखने को मिल जाती है और बैटरी भी पाँच हजार एम एच है, काफी लाइट वेट भी है, तो अगर आपको नॉर्मल यूजेज के लिए चाहिए तो आप इस मोबाइल को बिल्कुल चूज कर सकते हो। तो दोस्तों आप जरूर बताना आपको Redmi Note 12 कैसा लगा, कमेंट करके जरूर बताना। और वीडियो को अभी तक यार लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर देना। चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। और अगर आप चाहते हो कि मैं इसका एक मतलब लॉन्ग टर्म रिव्यू बनाऊं, इसको अच्छी तरह से यूज करके आपको बताऊं कि ये मोबाइल फोन आपको खरीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए, तो भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। या फिर आपका इससे रिलेटेड कोई सवाल हो तो भी आप मुझे कमेंट या डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम की लिंक मिल जाएगी, आप मुझे पूछ सकते हो। मिलते हैं ऐसे किसी नई वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय।